सभी को मेरा अभिवादन। आज हम अध्याय 21 तंत्रिका नियंत्रण एवं समन्वय के अंतर्गत हम मानव के मस्तिष्क प्रतिवर्ती क्रिया और प्रतिवर्ती चाप के बारे में जानेंगे। अधिगम उद्देश्य अर्थात लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के मुख्य भाग मानव के मस्तिष्क, उसके भाग और उसके हर भाग के कार्य के बारे में अवगत करवाना। हमारे शरीर को कुछ अचानक घटित होने वाली घटनाओं से बचाने वाली प्रतिवर्ती क्रिया एवं प्रतिवर्ती चाप की क्रियाशीलता के बारे में आपको जानकारी देना। इसके अलावा इस सत्र के बाद आप अपने स्वरूप के बारे में जानेंगे और अपने अंदर होने वाली सभी तांत्रिक क्रियाओं की क्रियाकलापों को और उनके महत्व को समझेंगे। ये सत्र आपका अवलोकन और ड्राइंग कौशल को विकसित करने में मदद करेगा और आपको अपने दैनिक जीवन को कक्षा के ज्ञान से संबंधित करने में मदद होगी। चलिए सबसे पहले हम केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के सबसे महत्वपूर्ण भाग मानव के मस्तिष्क के बारे में जानें। मस्तिष्क मानव एवं अन्य रज्जुकी अर्थात कॉर्डेट्स के शरीर का एक आवश्यक अंग होने के साथ-साथ प्रकृति की एक दिलचस्प और उत्कृष्ट रचना है। देखने में ये एक जैविक रचना ही है, परंतु ये हमारी भावनाओं, इच्छाओं, मन, मस्तिष्क, अहंकार, चेतना, ज्ञान, बुद्धि, अनुभव, व्यक्तित्व और व्यवहार आदि का केंद्र है। मानव मस्तिष्क कैसे काम करता है, ये एक ज्वलंत विषय है। ये जीव विज्ञान के साथ-साथ भौतिक विज्ञान, गणित और दर्शन शास्त्र के विशेषज्ञों के लिए भी एक रोमांचक विषय है। मस्तिष्क सभी रीढ़धारी प्राणियों में होता है, परंतु अरज्जुकी प्राणियों में ये केंद्रीय मस्तिष्क या स्वतंत्र गैंग्लिया के रूप में होता है। कुछ जीवों जैसे नाइडेरिया एवं तारामीन में ये केंद्रीय भूत न होकर शरीर में यत्र तत्र फैला रहता है, जबकि कुछ प्राणियों जैसे संघ पोरीफेरा में तो मस्तिष्क होता ही नहीं है। मस्तिष्क हमारे शरीर का केंद्रीय सूचना प्रसारण अंग है और ये आदेश व नियंत्रण तंत्र की तरह कार्य करता है।
ये ऐच्छिक गमन, शरीर के संतुलन, प्रमुख अनैच्छिक अंगों के कार्य जैसे फेफड़े, हृदय, वृक्क आदि, तापमान नियंत्रण, भूख एवं प्यास, परिवहन, लय, अनेकों अंतःस्रावी ग्रंथियों की क्रियाएं और मानव व्यवहार को नियंत्रित करता है। ये देखने, सुनने, बोलने की प्रक्रिया, याददाश्त, कुशाग्रता, भावनाओं और विचारों का भी स्थल है। स्तनधारी प्राणियों में मस्तिष्क सिर में स्थित होता है तथा खोपड़ी द्वारा अच्छी तरह सुरक्षित रहता है। एक वयस्क मनुष्य मस्तिष्क में भार लगभग 1350 से 1400 ग्राम होता है। खोपड़ी के भीतर मानव मस्तिष्क कपालीय मेनिंजिस से घिरा होता है। कपालीय मेनिंजिस तीन परतों का बना हुआ है। बाहरी परत ड्यूरा मैटर है, जो बहुत पतली होती है और दिए गए चित्र में नारंगी रंग से दर्शाई हुई है। मध्य परत एरेक्नॉइड है, जिसे हरे रंग से दर्शाया हुआ है और एक आंतरिक परत पाया मैटर कहलाती है, जो कि मस्तिष्क ऊतकों के संपर्क में होती है। ये गुलाबी रंग से दर्शाई हुई है। कपालीय मेनिंजिस के भीतर मस्तिष्क उपस्थित होता है। मेनिंजिस की झिल्लियों के मध्य प्रमस्तिष्क मेरु द्रव्य अर्थात सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड भरा रहता है। ये मस्तिष्क की चोट, झटकों आदि से रक्षा करता है। मस्तिष्क का निर्माण तंत्रिका कोशिकाओं तथा न्यूरोग्लिया कोशिकाओं के द्वारा होता है। मस्तिष्क को तीन मुख्य भागों में विभक्त किया जा सकता है। पहला अग्र मस्तिष्क अर्थात फोरब्रेन, दूसरा मध्य मस्तिष्क अर्थात मिड ब्रेन और तीसरा पश्च मस्तिष्क अर्थात हाइंड ब्रेन। मस्तिष्क के तीनों भागों को आप अपनी स्क्रीन पर दिए गए चित्र में स्पष्ट देख सकते हो। अग्र मस्तिष्क नारंगी रंग से दर्शाया हुआ है, मध्य मस्तिष्क को बैंगनी रंग से दर्शाया गया है और पश्च मस्तिष्क को पीले रंग से दर्शाया गया है। हमारा अग्र मस्तिष्क सेरिब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस का बना होता है।
सेरिब्रम मानव मस्तिष्क का एक बड़ा भाग बनाता है। एक गहरी लंबवत विदर प्रमस्तिष्क को दो भागों, दाएँ एवं बाएँ प्रमस्तिष्क गोलार्धों में विभक्त करती है। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हो, ये गोलार्ध तंत्रिका तंतुओं की पट्टी कॉर्पस कोलैसम द्वारा जुड़े होते हैं। इस चित्र में कार्पस कोलेसम हल्के नीले रंग का है। प्रमस्तिष्क गोलार्ध को कोशिकाओं की एक परत आवरित करती है, जिसे प्रमस्तिष्क वल्कुट कहते हैं तथा ये निश्चित गर्तों में बदल जाती है। प्रमस्तिष्क वल्कुट को इसके धूसर रंग के कारण धूसर द्रव्य कहा जाता है। तंत्रिका कोशिका काय सांद्रित होकर इसे रंग प्रदान करती है। प्रमस्तिष्क वल्कुट में प्रेरक क्षेत्र, संवेदी भाग और बड़े भाग होते हैं जो स्पष्टता ना तो प्रेरक क्षेत्र है ना ही संवेदी। ये भाग सहभागी क्षेत्र कहलाते हैं तथा जटिल क्रियाओं जैसे अंतर संवेदी सहभागिता, स्मरण, संपर्क सूत्र आदि के लिए उत्तरदायी होते हैं। इस पथ के रेशे माइलिन आच्छद से आवरित रहते हैं जो कि प्रमस्तिष्क गोलार्ध का आंतरिक भाग बनाते हैं। ये इस परत को सफ़ेद अपारदर्शी रूप प्रदान करते हैं जिसे श्वेत द्रव्य कहते हैं। प्रमस्तिष्क थैलेमस नामक संरचना के चारों ओर लिपटा होता है जो कि संवेदी और प्रेरक संकेतों का मुख्य संपर्क स्थल है। थैलेमस के आधार पर स्थित मस्तिष्क का दूसरा मुख्य भाग हाइपोथैलेमस स्थित होता है। हाइपोथैलेमस में कई केंद्र होते हैं जो शरीर के तापमान, खाने और पीने का नियंत्रण करते हैं। इसमें कई तंत्रिका स्रावी कोशिकाएँ भी होती हैं जो हाइपोथैलेमिक हार्मोन का स्रवण करती हैं। प्रमस्तिष्क गोलार्ध का आंतरिक भाग और अंदरूनी अंगों जैसे एमिगडाला, हिप्पोकैम्पस आदि का समूह मिलकर एक जटिल संरचना का निर्माण करता है, जिसे लिम्बिक लोब या लिम्बिक तंत्र कहते हैं।
ये हाइपोथैलेमस के साथ मिलकर लैंगिक व्यवहार, मनोभावनाओं की अभिव्यक्ति जैसे उत्तेजना, खुशी, गुस्सा और भय आदि का नियंत्रण करता है। लिम्बिक नाम लैटिन शब्द लिम्बस से लिया गया है। पहले इन संरचनाओं को लिम्बिक लोब के रूप में जाना जाता था। धीरे धीरे अध्ययन करते हुए हमारी समझ बढ़ी और ये समझ आया कि ये क्षेत्र भावनात्मक और प्रेरक प्रक्रियाओं के साथ जुड़े हैं और उन्हें उप संघटक घटकों से जोड़ा। तब इसे लिम्बिक तंत्र कहा जाने लगा। अब हम मध्य मस्तिष्क की बात करते हैं। मध्य मस्तिष्क को मेसेनसेफेलोन भी कहा जाता है। मेजोन एक ग्रीक शब्द मेसोस से लिया गया है, जिसका अर्थ है मध्य। मध्य मस्तिष्क अग्र मस्तिष्क के थैलेमस अथवा हाइपोथैलेमस तथा पश्च मस्तिष्क के पॉन्स के बीच में स्थित होता है। एक नाल प्रमस्तिष्क तरल नलिका मध्य मस्तिष्क से गुजरती है। मध्य मस्तिष्क के ऊपरी भाग चार लोबनुमा उभारों का बना होता है, जिन्हें कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना कहते हैं। यहाँ क्वाडी का अर्थ है चार। इनमें से दो नीचे और दो ऊपर होते हैं और उन्हें क्रमशः निम्न और उच्च कैलिकुलस बोला जाता है। कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना दृष्टि एवं श्रवण का केंद्र है। ये मूल रूप से अग्र मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क को जोड़ता है। उच्च कैलिकुलस हमारे दृष्टि और आंख की हरकतों को नियंत्रित करता है। निम्न कैलिकुलस श्रवण की प्रक्रियाओं को नियंत्रित करता है। स्क्रीन पर दिखाए गए चित्र में आप कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना को मध्य मस्तिष्क के ऊपर दो हरे गोलों के रूप में देख सकते हो। अब तो आप ये बता सकते हो ना कि अगर हम स्क्रीन पर देख सकते हैं और आप मेरी आवाज़ सुन सकते हो तो वह हमारे मस्तिष्क के किस भाग में इस प्रक्रिया का प्रक्रमण संसाधन होता है। अब हम पश्च मस्तिष्क के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। पश्च मस्तिष्क पॉन्स, अनुमस्तिष्क एवं मध्यांश अर्थात मेडुला ऑब्लोंगेटा का बना होता है। पॉन्स रेशेनुमा पथ का बना होता है, जो कि मस्तिष्क के विभिन्न भागों को आपस में जोड़ते हैं। पॉन्स को दिए गए चित्र में समुद्री नीले रंग का रेशे युक्त भाग से दर्शाया गया है। अनुमस्तिष्क अर्थात सेरिबेलम की सतह विलगित होती है, जो न्यूरॉन्स को अतिरिक्त स्थान प्रदान करती है। अनुमस्तिष्क इस चित्र में पीले रंग का है। देखो, ऐसा लग रहा है ना जैसे एक पीले रंग का पेड़ टेढ़ा उगा हुआ है। ये पेड़ नहीं अपितु अनुमस्तिष्क है। मस्तिष्क का मध्यांश अर्थात मेडुला ऑब्लोंगेटा मेरुरज्जु अर्थात स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ा होता है। मेडुला यानी मध्यांश दिए गए चित्र में गहरे रंग के नीले मेरुरज्जु के ऊपर थोड़े से हल्के नीले रंग से दर्शाया गया है। मध्यांश में श्वसन, हृदय परिसंचारी परिवर्तन और पाचक रसों के स्राव के नियंत्रण केंद्र होते हैं। मध्य मस्तिष्क, पॉन्स और मेडुला ओब्लोंगेटा मस्तिष्क स्तंभ के तीन प्रमुख क्षेत्र हैं। मस्तिष्क स्तंभ मस्तिष्क और मेरुरज्जु के बीच संयोजन स्थापित करता है। मस्तिष्क स्तंभ अर्थात ब्रेन स्टेम मस्तिष्क का एक बहुत छोटा भाग है जो मस्तिष्क के कुल वजन का सिर्फ दो प्रतिशत है। जैसा कि मैंने बताया, ये हृदय और श्वसन दर को नियंत्रित करने में और हृदय एवं श्वसन क्रिया को विनियमित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसमें से दस कपाल नसें निकलती हैं और कुछ नसों के माध्यम से चेहरे और गर्दन को मुख्य आवेगी और संवेदी तंत्रिकाओं की आपूर्ति भी होती है। विद्यार्थियों, क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपने किसी गर्म बर्तन को गलती से छू लिया हो? तो आपने क्या किया? अपना हाथ बर्तन से हटा लिया, है ना? आपने अपना हाथ हटाने के लिए सोचने में कितना समय लिया? ये सारी प्रतिक्रिया पलक झपकते ही हो गई ना? और आपको बाद में समझ आई कि आपका हाथ कब हट गया। ऐसा प्रतिवर्ती क्रिया के कारण होता है। ऐसा हम तब महसूस करते हैं जब हमारे शरीर का कोई अंग अत्यधिक गर्म, ठंडी, नुकीली वस्तु या जहरीले अथवा डरावने जानवर के संपर्क में आता है। प्रतिवर्ती क्रिया की संपूर्ण क्रियाविधि एक अनैच्छिक क्रिया है जो कि परिधीय तंत्रिकीय उद्दीपन के फलस्वरूप केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के भाग विशेष की अनुपस्थिति में होती है।
प्रतिवर्ती क्रियापथ अभिवाही न्यूरॉन यानी गृहीत अर्थात एफरेंट न्यूरॉन और अपवाही न्यूरॉन यानी प्रभावक या उत्तेजक अर्थात एफरेंट न्यूरॉन जो कि निश्चित क्रम में लगे होते हैं से बना होता है। आपकी स्क्रीन पर दिए गए चित्र में आप प्रतिवर्ती चाप का आरेख देख रहे हो। इस चित्र में निर्जक रिफ्लेक्स को दर्शाया गया है। यहाँ ये दिखाया गया है कि अगर आपके घुटने पर हथौड़े जो कि उद्दीपन है से चोट लगे तो आपकी जांघ की मांसपेशी से अभिवाही पथ अर्थात एफरेंट पाथवे जो कि एक संवेदी न्यूरॉन है, यहाँ जिसे नीले रंग से दर्शाया हुआ है के द्वारा संवेदना मेरुरज्जु के धूसर द्रव्य की ओर जाता है, जहाँ उचित निर्णय लेकर उचित आदेश धूसर द्रव्य में उपस्थित संयोजी न्यूरॉन यानी अंतरातंत्र कोशिका अर्थात रिले न्यूरॉन जो कि धूसर द्रव में मौजूद नीले रंग से दर्शाया गया है को दिए जाते हैं। ये कोशिका संवेदनाओं के प्रेरक न्यूरॉन यानी मोटर न्यूरॉन अपवाही पथ अर्थात इफेक्टर पाथवे को प्रेरित करती है और कार्यकारी अंग या पेशी तक पहुंचाते हैं, जिससे उचित अनुक्रिया होती है। इससे पहले कि अब हम इस सत्र को समाप्त करें, आइए हम एक त्वरित पुनरावृत्ति करते हैं। विद्यार्थियों, आज के सत्र में आपने सीखा कि केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के मुख्य भाग मानव का मस्तिष्क, जिसके अंतर्गत आपने अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क एवं पश्च मस्तिष्क के बारे में जाना। हमने ये भी जाना कि प्रतिवर्ती क्रिया में प्रतिवर्ती चाप में कौन-कौन सी तंत्रिकाएं कोशिकाएं की भूमिका होती है। विद्यार्थियों, आपके लिए कुछ प्रश्न जो आपको अपनी कॉपी में करने हैं। पहला प्रश्न, थैलेमस और हाइपोथैलेमस के बीच में अंतर बताइए। दूसरा प्रश्न, मानव मस्तिष्क का सर्वाधिक विकसित भाग कौन सा है? तीसरा प्रश्न है, कपाली तंत्रिका एवं मेरुरज्जु तंत्रिका में भेद बताएं। आशा करती हूँ कि आज का सत्र आपके लिए बहुत उपयोगी रहा होगा। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।